Hello friends, first Anglo Afghan war वाली वीडियो में हमने देखा था कि अफगानों के हाथों ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को जो ह्यूमिलेशन फेस करनी पड़ी, उसका बदला लेने के लिए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गवर्नर जनरल एलन ब्रो ने सितंबर 1842 में फिर से एक बार अफगानिस्तान पर अटैक किया और काबुल को ऑक्यूपाई कर लिया। बट उसे पता था कि दोस्त मोहम्मद को हटाकर किसी और को अगर अफगानिस्तान का आमिर बनाया तो अपनी गलती दोहराना होगा। इसीलिए उसने दोस्त मोहम्मद को गद्दी से हटाया नहीं, बल्कि उसके साथ संधि कर ली और कहा कि आप ही अफगानिस्तान के आमिर बने रहिए, बट कोई भी ऐसा काम मत करना जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ हो। इस तरह फर्स्ट एंग्लो अफगान वार के बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और अफगानिस्तान के बीच एक फ्रेंडली रिलेशन बना रहा। जब 1858 में क्राउन ने टेक ओवर किया तो उसके बाद भी ये फ्रेंडली रिलेशंस ऐसे ही रहे। बट 1863 में दोस्त मोहम्मद मर गए और अफगानिस्तान में बड़ी दिक्कत हो गई। दोस्त मोहम्मद की 16 वाइफ्स थीं, 25 बेटियां और 27 बेटे। ऐसे में एक घमासान सा छिड़ गया कि अफगानिस्तान का आमिर अब कौन बनेगा। और ये ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए एक बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी थी, क्योंकि इसी तरह की अपॉर्चुनिटीज़ का फ़ायदा उठाकर उन्होंने इंडिया की कई सारे बड़े स्टेट्स को ऑक्यूपाई किया था। तो यही वो मौका था जब वो अफगानिस्तान में भी इंटरफेयर करें और उसे कैप्चर कर लें। बट उस समय के वाइसरॉय लॉर्ड लॉरेंस, जो 1864 से 1869 तक इंडिया के वाइसरॉय रहे, उनकी सोच थोड़ी डिफरेंट थी। उन्होंने Policy of Masterly Inactivity को फॉलो किया। इसी पॉलिसी को फॉलो करते हुए उन्होंने अफगानिस्तान में किसी भी तरह का कोई भी इंटरफेरेंस ना करने का निर्णय लिया। उधर अफगानिस्तान में वॉर ऑफ सक्सेशन के दौरान हर हफ्ते तख्ते पलट हो रहे थे, एकदम इनस्टेबिलिटी का माहौल था। बट जो भी अफगानिस्तान का आमिर बनता, John Lawrence उसी को एक्सेप्ट कर लेते और एक कॉन्ग्रेचुलेटरी मैसेज भिजवाते। तो इस तरह ultimately war of succession end हुआ और शेर अली अफगानिस्तान के आमिर बने। शेर अली को भी John Lawrence ने अफगानिस्तान का आमिर स्वीकार किया और उसके साथ भी फ्रेंडली रिलेशंस बनाए। बट सोचने वाली बात यह है कि अफगानिस्तान को ऑक्यूपाई करने की इतनी बड़ी opportunity British East India company ने जाने कैसे दी। तो इसकी वजह यह है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को फर्स्ट एंग्लो अफगान वॉर में सबक मिल चुका था। उन्हें पता था कि अगर वो अफगानिस्तान में अपना आमिर बिठाएंगे या दोस्त अली के किसी भी एक बेटे को सपोर्ट करेंगे तो अफगानी ट्राइब्स फिर से बगावत कर सकते हैं। दूसरा रीज़न ये था कि अब रशियन अटैक का भी खतरा टल चुका था, तो अफगानिस्तान को ऑक्यूपाई करने से उन्हें कुछ फ़ायदा नहीं था। उनको तो बस चाहिए था कि अफगानिस्तान के साथ रिलेशंस अच्छे बने रहें। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ये Policy of Masterly Inactivity 1864 से 1876 तक फॉलो की। यानी ये पॉलिसी सिर्फ John Lawrence ने ही नहीं बल्कि लॉर्ड मायो और उनके बाद लॉर्ड नॉर्थब्रुक ने भी इसे फॉलो किया। अब नेक्स्ट वीडियो में ये देखना बहुत इंटरेस्टिंग होगा कि जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी किसी भी तरह का कोई भी इंटरफेरेंस नहीं करना चाहती थी तो फिर क्या कारण हुए जिसकी वजह से सेकेंड एंग्लो अफगान वॉर हुआ। इंडिया की हिस्ट्री और Indian Polity को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you for watching and supporting Bookstawa.